कैसे हो साथियों, आज जो मेरे पीछे आप पौधा देख रहे हो वो है खुमानी का। खुमानी एक ड्राई फ्रूट होता है जो अक्सर आपने देखा होगा दिवाली पे आता है। सीड निकाल के इसको भेजते हैं कंपनियों वाले, और ये बिल्कुल जो साइड में पिक्चर देख रहे हो इस तरह की खुमानी होती है। और जो फ्रेश खाने में मज़ा है खुमानी का वो शायद इस प्रोसेस्ड की हुई खुमानी में नहीं आता है। ये जो पौधा है खुमानी का है, उम्र है 3 साल और 3 साल में ही बहुत अच्छी फ्रूटिंग पे ये पौधा आ गया है। ये पौधा गर्म जलवायु के क्षेत्रों के लिए है। यहाँ का टेम्परेचर हमारा आपको पहले ही बताया मैंने कि 46-47 डिग्री तक चला जाता है और उतने टेम्परेचर में इस पौधे को कोई दिक्कत नहीं होती, आराम से बहुत बढ़िया सर्वाइव करता है। आइए सीधा खुमानी दिखाते हैं आपको कि कितनी बेहतरीन खुमानी लगी हुई है इसमें। ये देखिए आप, बहुत ही शानदार इसमें खुमानी लगी हुई है, अंदर तक देखिए बहुत ही बेहतरीन खुमानी लगी हुई इसमें। अब मैं आपको एक फ्रूट तोड़ के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये थोड़ा सा कम पका है अभी, 2-3 दिन की इसमें थी। ये देखिए, इसको तोड़ते हैं हम। ये है एकदम फ्रेश खुमानी और अब हम इसको तोड़ते हैं। ये आराम से हाथ से भी ऐसे टूट जाता है, बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है, थोड़ा और हो जाएगा ये। देखिए, इसके अंदर ये गुठली होती है, ये पल्प होता है और खाने में जो इसका टेस्ट है वो बहुत ही मीठा है, बहुत ही डिलीशियस है। और फ्रेश खाने का तो आपको पता होगा हर फ्रूट का अलग ही मज़ा होता है, अगर आप डायरेक्ट फार्म से तोड़ के सीधा फ्रेश खा रहे हो तो। खुमानी आपने अक्सर देखा होगा कि पहाड़ों में ही होता था पहले, लेकिन ये जब से कुछ गर्म जलवायु की वैरायटी आई है तो अब अपने रेगिस्तानी एरियो में भी खुमानी पॉसिबल हो गया है उगाना। बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी है खुमानी की, आपको मैंने दिखाया, बहुत ही शानदार लगती है। इसमें एक दो फ्रूट आपको और दिखाते हैं। ये देखिए, दिखने में भी कितना सुंदर और शानदार फ्रूट है ये। बाहर से येलो है, अंदर से हल्का ऑरेंज और येलो की शेड जाती है। बहुत ही गजब का फ्रूट है। आप इसकी बागवानी भी कर सकते हो। अगर कोई किसान बागवानी करना चाहता है खुमानी की और प्रोसेस करने के बाद बेचना चाहता है तो आप इन वैरायटियों की बागवानी भी कर सकते हो। बागवानी के लिए बस हमें फ्रूट क्वालिटी अच्छी मिलनी चाहिए, उसके बाद आप सक्सेस हो जाते हो 100% बागवानी में। अगर आपको फ्रूट क्वालिटी इस प्रकार की मिलेगी तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। इस पौधे को ना ही कोई एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत है। आपने देखा होगा कि हमने नॉर्मल पौधे की तरह से लगाया हुआ है।
बहुत ही बेहतरीन पौधा है, दिखने में भी काफ़ी खूबसूरत है, पत्तियाँ इसकी बहुत ही शानदार दिखती है। जो खुमानी के पौधे हैं वो हम ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी भी करते हैं। जो हमारा कुरियर का टाइम है वो 20 दिसंबर से 20 फरवरी तक हम online all over India courier करते हैं। इसके अलावा ये पौधे बाकी मौसम में नहीं लगेगा, ना ही आपको nursery पे मिलेगा। तो ये थी हमारी खुमानी की कुछ फ्रूट की अपडेट। ऐसे ही मैं अपडेट आपके लिए लाता रहता हूँ टाइम टू टाइमली। जैसे ही हमारे पौधे में कोई भी फ्रूटिंग पाता है तो हम आपको अपडेट देते रहते हैं। धन्यवाद।